हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके लिए एक ऐसी वेबसाइट लेके आए हैं जिस पे आप अर्निंग कर सकते हैं। आपको पार्ट टाइम जॉब ही करना है और तो इसके लिए आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। और ये जो वेबसाइट है इसमें आपको करना है क्या है, आपको आर्टिकल्स लिखने हैं। तो आपको ये बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि यदि किसी को नॉलेज नहीं है फिर उसे इंग्लिश नहीं आती है तो वो आर्टिकल्स नहीं लिख सकते हैं। इसके लिए भी आपको इस वेबसाइट में या इस वीडियो में आपको दो तीन वेबसाइट के बारे में बताया गया है जिसमें आप वहाँ पे उनकी हेल्प से आप लिख सकते हैं। और आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको गूगल का यूज करना है। गूगल के लिए हम बहुत सारे जैसे काम के लिए यूज करते हैं, जैसे कि आपको कोई आंसर नहीं आ रहा है तो आप वो भी सर्च करते हो। तो इसी तरीके से हमें यहाँ पे भी गूगल का ही यूज करना है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे देख लेते हैं। और हाँ, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि आपको लास्ट में और भी वेबसाइट के बारे में बताया गया है कि तो आप लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो आज की जो हमारी वेबसाइट है वो है पेड फॉर आर्टिकल्स, ठीक है। तो आपको यहाँ पर अब कैसे आर्टिकल्स लिखना है, और तो सबसे पहले हम उन वेबसाइट के बारे में बात कर लेंगे जिन वेबसाइट पर आपको आइडिया लेना है, मतलब कि आप आइडिया कहाँ से लेंगे, तो कौन सी वेबसाइट है जहाँ से आप आइडिया ले सकते हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट जो वेबसाइट है आर्टिकल फैक्ट्री डॉट कॉम, ठीक है। अब आर्टिकल फैक्ट्री डॉट कॉम पे क्या है कि बहुत सारे आइडियाज़ डले हुए हैं, बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिन पे आपको आइडियाज़ दिए हुए हैं, लेकिन आपको सारा के सारा कॉपी नहीं करना है, इसलिए आपको दो तीन वेबसाइट बताई गई हैं और उनके अंदर भी कई वेबसाइट आपको मिल जाती हैं, तो आप उन वेबसाइट की हेल्प से करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमने देखा आर्टिकल फैक्ट्री डॉट कॉम। अब इसमें देखिए यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, मतलब बहुत सारे टॉपिक्स हैं, जैसे कि हेल्थ हो गया, हेल्थ है जिस पे बहुत सारे लोग पढ़ना पसंद करते हैं। इसके अलावा एंटरटेनमेंट हो गया, फैमिलीज़ हो गई, इसके बारे में लोग ज़्यादातर पढ़ना पसंद करते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिनमें हो सकता है कि किसी को अदर टॉपिक पे पढ़ना पसंद है, तो सबकी पसंद भी अलग-अलग होती है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, आपको जो भी टॉपिक पसंद हो आप उस पर बना सकते हैं। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले तो हो गई आपकी आर्टिकल फैक्ट्री एंड इसके अलावा आपकी जो सेकेंड वेबसाइट है जहाँ से आप टॉपिक सर्च कर सकते हैं, उसमें से आइडियाज़ ले सकते हैं। तो इसमें जो सेकेंड है आपकी सेकेंड कौन सी होगी, एंजाइन फैक्ट्री डॉट कॉम, ठीक है। अब एंजाइन फैक्ट्री डॉट कॉम में क्या करना है, यहाँ पे अलग-अलग आएंगे, लेकिन डिज़ाइन फैक्ट्री वगैरह तो वो आपको सर्च नहीं करना है, आपको यहाँ पे नीचे जाना है थर्ड वाली वेबसाइट पर, ठीक है। आपको फर्स्ट सेकंड पे नहीं, आपको थर्ड वाली पे एंजाइन आर्टिकल्स पे आपको क्लिक करना है, जो कि जहाँ से आप आइडियाज़ ले सकते हैं, ठीक है। तो आप इस पर वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से जो पेज होगा वो ओपन होगा। और यहाँ पे भी जैसे आर्टिकल फैक्ट्री में आइडियाज़ दिए हुए थे, जो टॉपिक दिए हुए थे, वैसे यहाँ पे भी बहुत सारे आर्टिकल्स के टॉपिक्स या कैटेगरीज दी हुई हैं जहाँ से आप ले सकते हैं। इनकी भी सब कैटेगरीज भी होती हैं, जैसे आप कोई भी खोलेंगे तो उनमें सब कैटेगरीज भी होती हैं, तो आपको यहाँ से बहुत ही अच्छा आइडिया मिल जाएगा। यदि किसी को लिखने का कोई भी आइडिया नहीं है तब भी वो यहाँ से कर सकता है। और हाँ, कॉपीराइट वगैरह के लिए भी यदि हाँ हो सकता है, क्योंकि यदि आप पूरा की पूरा टॉपिक कहीं से उठाएंगे तो ऑब्वियसली सी यहाँ पे क्या होगा, कॉपीराइट आ सकता है। इसलिए आपको कहीं पे भी कोई भी पूरा की पूरा टॉपिक नहीं उठाना है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमारा जो काम स्टार्ट होता है गूगल का, कि गूगल का काम क्या है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले आप यहाँ पे जो इतने सारे टॉपिक दिए हुए हैं, आप इनमें से कोई भी टॉपिक जो आपको पसंद हो या फिर आपको लग रहा हो कि उस टॉपिक पे अभी मतलब डिमांड ज़्यादा है, तो आप उस टॉपिक को लेके कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले देखिए, जैसे कि हम यहाँ पे कर लेते हैं कौन से टॉपिक को, आप अपनी पसंद का कोई भी टॉपिक उठा सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे देखते हैं the importance of high quality web lead generation, ठीक है। अब इस टॉपिक पे हम बनाएंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आप इसको कॉपी करेंगे या फिर आप गूगल पे जाके इसको आप सर्च करेंगे। हाँ, लेकिन थोड़ा सा आपको इसको चेंज करना पड़ेगा, आप बिल्कुल नहीं लिख सकते। जैसे कि आप इसका थोड़ा सा पढ़ लीजिए कि लीड जनरेशन इसके बारे में क्या दिया गया है, क्या है लीड जनरेशन, ठीक है। इसके बाद आप इस टॉपिक को थोड़ा सा चेंज करके आप गूगल पे सर्च करेंगे या फिर आप इसी टॉपिक को सर्च कर सकते हैं, लेकिन आप जो अपना ब्लॉग बनाएंगे उसमें थोड़ी सी चेंजिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले हम गूगल पे जाएंगे और उसमें चेंज करेंगे। तो गूगल पे जाके आप अपना टॉपिक क्या बना सकते हैं, थोड़ा बहुत आप अपने अकॉर्डिंग भी बना सकते हैं, आपके माइंड में जो भी आइडिया आ रहा हो आप थोड़ा बहुत कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे आप क्या करेंगे, हम यहाँ पे गूगल पे गए और गूगल पे हम क्या करेंगे, देखते हैं यहाँ पे हमें कौन सा बेस्ट मिल सकता है। तो जैसे कि हम टॉप टेन डाल सकते हैं कि top ten best lead generation strategies क्या है, ठीक है। तो ये भी आपका एक लीड जनरेशन पे आपका टॉपिक बन गया, वहाँ से थोड़ा सा डिफरेंट भी हो गया और आपका एक नया टॉपिक भी बन गया है, ठीक है। अब इसके अंदर भी बहुत सारी वेबसाइट होती हैं जहाँ से आप इस टॉपिक को ले सकते हैं। आपको किसी एक वेबसाइट का सारा के सारा मैटर नहीं उठाना है, मतलब पूरा मैटर आप किसी भी वेबसाइट का नहीं उठाएंगे, बस थोड़ा थोड़ा सा मैटर हम सबका ले लेंगे, ठीक है। तो आपका क्या होगा ये, और यदि आपने जो मैटर लिया है उसमें भी यदि आप थोड़ा बहुत चेंज करते हैं तो वो अच्छा रहेगा, क्योंकि वो काफ़ी आपका डिफरेंट बन जाएगा, नया रहेगा, ठीक है। तो जैसे कि अब क्या है, हमने देख लिया कि टॉप टेन जो बेस्ट लीड जनरेशन स्ट्रेटजीज है, आप किससे रिलेटेड है, बिजनेस से है, तो इसमें अब क्या क्या है, अब एसईओ क्या है, मतलब इसमें जो भी है जो बिजनेस से रिलेटेड है तो क्या है वो चीज़, उसके बारे में आपको बताना पड़ेगा। क्योंकि ब्लॉग अच्छा लिखने की, जब आप अच्छा लिखेंगे तभी तो लोग पढ़ेंगे, तो हमें उसके लिए बहुत सारी पहले आपको आइडियाज़ लेने पड़ेंगे, इन्फॉर्मेशन लेनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप ब्लॉग स्टार्ट करेंगे, ठीक है।
तो अब हमने यहाँ पे जैसे हमने आपको यहाँ पे वेबसाइट भी बता दी है, तो उसके बाद भी आपको पहले खुद इस, इसकी स्टडी करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप यहाँ पे ले सकते हैं, ठीक है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आप एक गूगल डॉक्स खोलेंगे, ठीक है। गूगल डॉक्स क्या है, एक वहाँ से आप नया पेज उठाएंगे गूगल डॉक्स डॉट कॉम या फिर गूगल डॉक्स ही आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं गूगल पर, ठीक है। तो अब देखिए जैसे कि गूगल डॉक्स डॉट कॉम हमने सर्च किया तो यहाँ पे जो नीचे लिखा हुआ है गूगल डॉक्स, आप इस पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ से एक न्यू पेज उठाना है, ठीक है। तो आप एक नया पेज ले लेंगे, जैसे कि यहाँ पे हमें मिल जाएगा नया पेज, आप यहाँ से नया पेज ले लेंगे और अब आप यहाँ पे अपना जो मैटर है लिखना स्टार्ट करेंगे। आप यदि इन वेबसाइट को इन वेबसाइट से सर्च करना चाहते हैं तो आप वहाँ से डायरेक्ट कॉपी भी कर सकते हैं, आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी है, ठीक है। तो क्या करना है, सबसे पहले जो आपका टॉपिक है, ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको टॉपिक पे क्या करना पड़ेगा, टॉपिक को यहाँ पे कॉपी करके आपको पेस्ट कर देना है। या तो आप डायरेक्ट टाइप, यदि आपकी टाइपिंग अच्छी है तो बहुत अच्छी बात है, आप यहाँ पर डायरेक्ट टाइप कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको क्या करना है, यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। वहाँ से हमने क्या किया, कॉपी करके और आपको क्या करना है, यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। और यदि आपको टाइपिंग करना अच्छा लगता है और फिर यदि आपकी फास्ट है, मतलब अच्छी स्पीड है, तो आप यहाँ पे टाइप भी कर सकते हो। अब यहाँ पे क्या सबसे पहले लिखना बेस्ट रहेगा वो आप लोगों को इसकी स्टडी करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है, बेस्ट लीड जनरेशन स्ट्रेटजीज क्या है, या फिर इसके जो पॉइंट्स वगैरह होंगे वो कैसे लिखने हैं, अब बिजनेस से रिलेटेड है तो एसईओ क्या है और मतलब सर्च इंजन, और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होंगी जो आपको लिखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो आपको ऐसे ही कॉपी करके आप इन वेबसाइट से लिख सकते हैं। और हाँ, याद रहे कि जो मैटर है वो थर्टी या फोर्टी या फिफ्टी परसेंट तक ही आप वहाँ से कॉपी कर सकते हैं, इसके इससे ज़्यादा आप कॉपी ना करें, ठीक है, क्योंकि फिर वो कॉपीराइट में आ जाएगा कि आपने कहीं से इसको कॉपी किया हुआ है, तो आपको कॉपी नहीं करना है। देखिए नीचे भी बहुत सारी वेबसाइट होती हैं जहाँ पे आप इसको सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो आपको कभी भी एक ही वेबसाइट से नहीं उठाना है। अब इसके अलावा आपने क्या करना है, अब इसके अलावा मैं आपको बहुत सारी वेबसाइट के बारे में भी बताऊंगी जहाँ पे आप इस ब्लॉग को पोस्ट कर सकते हो। अभी तो मैंने सिर्फ आपको एक वेबसाइट बताई थी जिस पे अभी हम वर्क कर रहे थे, ठीक है। तो वहाँ पे हमें कैसे पोस्ट करनी है इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को दे दूँगी, ठीक है। और अब इसके अलावा भी जो बहुत सारी वेबसाइट है जहाँ पे आप पोस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारी वेबसाइट है, इस वेबसाइट के अलावा हब पेजेस, ठीक है, हब पेजेस पे आप इस ब्लॉग को जो आपने लिखा हुआ है, जो कंटेंट बनाए हुए है, पोस्ट कर सकते हो। इसके अलावा प्रो ब्लॉगर, ठीक है, प्रो ब्लॉगर भी बहुत अच्छी वेबसाइट है जहाँ पे आप अपने मैटर को पोस्ट कर सकते हो। इसके अलावा मीडियम डॉट कॉम, यदि बिगनर्स हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी वेबसाइट है ये, तो वो इस वेबसाइट पर कर सकते हैं पोस्ट, यदि जो बिगनर्स हैं। इसके अलावा जो यहाँ पे वेबसाइट है, इसके अलावा और भी बहुत सारी वेबसाइट है जहाँ पर आप काम कर सकते हैं।
उनमें से एक वेबसाइट है मनी पेंट्री, ठीक है। तो ये जो वेबसाइट है बहुत अच्छी वेबसाइट है जो आपको पे आउट देंगी, तो आप इन पर वर्क कर सकते हैं। और यदि इसके अलावा आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आती है, फिर कोई डाउट है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। रिप्लाई आपको टाइम टू टाइम मिल जाता है। और यदि कोई आपको प्रॉब्लम आती है तो, अदरवाइज़ आपको इन पर थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के इसमें नहीं होगा, ठीक है। Thank you so much.